Hello everyone, welcome back to the channel Dinesh sir live study. जो बच्चे engineering के एडमिशन के लिए ट्राई कर रहे हैं और थर्ड राउंड के अलॉटमेंट का वेट कर रहे थे, उनके लिए गुड न्यूज़ ये है कि जो ऑफिशियली हमारा कैप पोर्टल है उसके ऊपर आपको यहाँ दिखाई दे रहा होगा check provisional allotment for cap round 3 आ चुका है। ओके, आपको cap round cap round 3 में अगर आपने अप्लाई किया था तो कौन सा कॉलेज अलॉट हुआ ये जानने के लिए जो कैप पोर्टल अपनी वेबसाइट है वहां चले जाना है। यहाँ पर ये लिंक जो है अब एक्टिवेट हो गई है, इसको आप क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही यहाँ पर आपको एप्लीकेशन आईडी पूछेगा और आपको यहाँ डेट ऑफ बर्थ डाल के सबमिट करना है। जैसे सबमिट करोगे तो आपको जो भी कॉलेज यहाँ पर अलॉट हुआ या जो भी आपका स्टेटस है वो सब दिखेगा। ओके, तो ये थर्ड राउंड था। थर्ड राउंड का अलॉटमेंट जो है आ चुका है। अगर आपने अभी तक चेक नहीं किया तो चेक कर लीजिए। जिनका एडमिशन ऑलरेडी हो चुका है उन सबको तो पहले से ही कॉन्ग्रेचुलेशन था, लेकिन आज जिसको अच्छा कॉलेज अलॉट हो गया उन सबको बहुत बहुत बधाई हो। और अभी भी अगर किसी को कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है तो भाई अब इसके बाद कोई CAP round नहीं आने वाला है। हाँ, कॉलेज लेवल पर स्पॉट राउंड होंगे जिसमें आखिर में एडमिशन का आपको स्ट्रगल करना पड़ेगा स्पॉट राउंड में। और अभी भी जिसको कोई कॉलेज अलॉट हो चुका है और फिर वो सोच रहा है क्या मुझे बेटरमेंट या कुछ ऐसा मिलेगा, भाई ये सब चक्कर में मत पड़ो। ये आखिरी राउंड था, जो मिला है उसे ले लो। अगर आप कंफ्यूज हैं कि मुझे सेकंड लिस्ट में सेकंड CAP round में ये कॉलेज मिला था, थर्ड में नहीं मिला या थर्ड में ये मिला, मैं क्या करूं, तो भाई आप जैसे ही अलॉटमेंट होगा उसके ऊपर पूरा इंस्ट्रक्शन आपको दिया होगा कि आप क्या कर सकते क्या नहीं कर सकते, पिछला कॉलेज रिटेन्ड है या चला गया है या जो भी चीज़ें हैं, ठीक है। तो बिल्कुल निश्चिंत रहो। और फाइनली जो भी कॉलेज यहाँ मिला है कोशिश करो एडमिशन ले लो। पिछले भी वीडियो में मैंने बताया था CAP round 2 वाले अलॉटमेंट में कि आपको रिस्क नहीं लेना है CAP round 3 के लिए। देखो यहाँ पर ज़्यादातर बच्चे जो है कंप्यूटर साइंस, IT जैसे कोर्सेज जो है उसमें भाग रहे हैं, तो ये सारे जो ब्रांचेस हैं इनके कट ऑफ बहुत ज़्यादा ऊपर चले गए हैं, आपको पता ही है। CAP round 3 में काफ़ी कम सीटें बची थी कॉलेजेस के अंदर सी एस I T जैसे कोर्सेज के लिए, जबकि मैकेनिकल और सिविल के लिए सीट्स बची थी, उनके लिए कट ऑफ कम भी हुए, बट इनके लिए सी एस I T जैसे कंप्यूटर साइंस जैसे कोर्सेज के लिए ब्रांचेस के लिए कट ऑफ कम नहीं हुए। ओके, तो अभी जो भी आपको मिला है उसके साथ आप आगे बढ़ सकते हो, या तो फिर भी किसी को चांस लेना है तो आगे चल के जो स्पॉट राउंड है कॉलेज में जाना होगा आपको। कॉलेज अपने लेवल पर जो ये स्पॉट राउंड कराएगा उनकी अगर कोई सीट बची होगी तो फिलहाल CAP round 3 तक तो ये जो ज़्यादा कट ऑफ वाले ब्रांचेस है उनकी पूरी सीट्स भर चुकी है, ठीक है। लेकिन जैसे कुछ ऐसे ब्रांचेस है, मैकेनिकल है, सिविल जैसे ब्रांचेस की सीट्स अभी भी खाली है बहुत सारे कॉलेजेस में, ओके, तो उसके लिए स्पॉट राउंड में आपको मौका मिल सकता है। तो ये पूरा हो गया। अब जो बहुत सारे कॉलेजेस है धीरे धीरे शुरू हो रहे हैं, कॉलेजेस की पढ़ाई चालू हो रही है, तो आपका अगर कहीं एडमिशन हो चुका है या होने वाला है तो कल जो है यहाँ पर जाके एडमिशन ले लो। ओके, इसका शेड्यूल भी देख लेते क्या इंपॉर्टेंट डेट्स में अगर हम आते हैं तो देख लो फटाफट क्या है यहाँ पर।
यस, तो ये अभी यहाँ पर देख रहे हो कि 9 नवंबर था डिस्प्ले ऑफ प्रोविजनल अलॉटमेंट, ये हो चुका है 9 नवंबर को, ठीक है। और जो 10 और 11 और 12 ये तीन दिन है, इसमें आपको जो है सीट एक्सेप्ट करनी है। ओके, इस तरीके से 10 से 12 के बीच में आपको जो है कॉलेज में जाना है, वहां पर जो भी एडमिशन का प्रोसेस है पूरा कर लेना है। और इसके बाद अब ये सारा खत्म हो रहा है। ओके, ऑफिशियली तरीके से जो कैप पोर्टल पर राउंड चालू थे वो खत्म हो रहा है, ठीक है। अब रही पढ़ाई की बात, कॉलेजेस में पढ़ाई चालू हो जाएगी, रेगुलर कॉलेजेस चालू हो जाएंगे। अगर आप मैथ्स सीखना चाहते हैं हमारे साथ तो हमारा जो ऐप है दिनेश सर ऐप, उस ऐप के ऊपर मुंबई, पुणे और नागपुर ये तीन जो यूनिवर्सिटीज़ हैं इनके लिए कोर्सेज चालू हो चुके हैं। तो आप लोग हमारे इन कोर्सेज में आ सकते हैं। बिल्कुल कम प्राइस के अंदर जो है आपको engineering जैसे हायर डिग्री के मैथ्स के कोर्स आपको दिए जा रहे हैं, बहुत ही कम प्राइस के अंदर बहुत सारी चीज़ें वहाँ पर अवेलेबल है। एक बार दिनेश सर ऐप का जो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है उसको एक्सप्लोर कीजिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा चीज़ें देख के। पीडीएफ नोट से लेके गाइडेंस तक सब कुछ है। ओके, अगर आपका एडमिशन हो गया है तो ज़रूर engineering के कोर्सेज में एनरोल करें और हमारे साथ पढ़ना चालू करें और अपने कॉलेज में टॉपर बने, ठीक है। सभी को all the best and congratulation. मिलते हैं इस तरह के इंफॉर्मेटिव वीडियो में। Bye everyone.